बहुत लोग मुझे ये कहते हैं कि भाई भाव जब भाग रहा है तो कंट्रोल नहीं होता, प्रॉफिट्स आ रही है तो कंट्रोल नहीं होता, लॉस आ रहा है तो कंट्रोल होता है। ट्रेड आपने लिया है उसके पीछे कोई ना कोई बेस तो होगा उसका कि ऐसे ही ले लिया। हम क्या क्या करते हैं, हाँ इसके नीचे मेरा stoploss, प्राइस लिखिए कि ये मेरा stoploss होगा। सिर्फ उसका वन परसेंट, हाफ परसेंट या ट्रेंड लाइन के नीचे बोलने से नहीं होता है, प्राइस को दिमाग में रजिस्टर करना जरूरी होता है। Stop loss is most important. Trading के बीच में अपना कॉन्सेप्ट मत चेंज कीजिए ना stoploss. एक बार टारगेट चेंज करके एक्सटेंड कर दो चलेगा, stoploss चेंज मत करो। नमस्ते फ्रेंड्स, मुझे एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, stoploss क्या लगाना चाहिए। कभी-कभी तो लोग बोलते हैं कि जैसे अभी आपने ओपन लो बोला तो ओपन लो में हमें शेयर जो है वो 306 का ओपन लो था तो हमने वहाँ पे बाय कर लिया और 303 का stoploss लगा लिया। सबसे पहली बात कि आपको अगर ओपन लो 306 तो 306 में मिला कैसे, मिलते मिलते तो 310 हो जाता है। तो कुछ चीज़ें जो होती है हम प्रैक्टिकल वे में चलें तो ज़्यादा अच्छा है। तो सबसे पहला स्टेप इसमें ये है कि आप कौन से टाइम फ्रेम के trader हैं, किस टाइप के trader हैं, आप इन्वेस्टर हो या trader. तो चलिए मैं मंथ से स्टार्ट करके और लोअर लोअर टाइम फ्रेम पे जाती हूँ और मैं एक ही स्टॉक ले रही हूँ, जिससे क्या है कि मैं एक में आपको जब समझा सकती हूँ कम्प्लीटली तो उसी को आप हर वैरायटी के स्टॉक में यूज़ कर सकते हैं। तो let us से monthly के टाइम फ्रेम में इस स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया था और इस ब्रेकआउट के बाद में हमें ये ओपन लो मिला और हमने इसको खरीदा। अब ये है मल्टी ईयर ब्रेकआउट, तो डेफिनेटली हमारा इसमें टारगेट भी बड़ा होगा। मेरा मिनिमम टारगेट जो होता है वो वन इस टू टू होता है। मतलब अगर मैं एक रुपये का रिस्क लेती हूँ तो मुझे दो रुपये का रिवॉर्ड चाहिए, ऐसा सभी लोग कहते हैं, मैं भी कहती हूँ। लेकिन मेरा क्या है, अभी जैसे मान लो मैंने थ्री सिक्स फाइव ज़ीरो में लिया और मेरा stoploss है थ्री सिक्स डबल ज़ीरो और टारगेट है करीब करीब आप ये समझ लो अड़तीस सौ, थर्टी एट हंड्रेड। तो मेरा stoploss कितना है यहाँ पे, फिफ्टी रुपीज़। तो थ्री सेवन डबल ज़ीरो होते होते मैं हाफ बुक कर लेती हूँ, जिससे जब stoploss अगर बाय चांस हिट होता भी है तो मेरे घर से पैसा नहीं जाता है। ये भी एक टाइप से stoploss के लिए प्रोटेक्शन का तरीका है और हम अपने कैपिटल को बचा सकते हैं। उसके बाद जब पहला टारगेट 3800 आ जाता है तो हम पार्ट प्रॉफिट बुक कर लें और वैसे करते जा सकते हैं। हम ट्रेलिंग Stoploss भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब हमने ब्रेकआउट ट्रेड किया है तो हमारा Stoploss इसके नीचे ही आएगा। तो जब इसके नीचे आएगा, हम इसको ट्रेल कर लें, यहाँ पे बेच दें, यहाँ पे अगर ले आएंगे तो ये तो हमारा हिट हो जाएगा। हिट होने के बाद फिर हमारे हाथ से ये पूरी रैली ख़त्म हो जाएगी। तो इसलिए अगर यहाँ पे चला गया और मैं 50% मान लो बुक करती हूँ तो मैं अपने Stoploss को प्रोटेक्ट कर लेती हूँ। अब उसके बाद इस पूरी रैली का मैं अच्छे से मज़ा ले सकती हूँ। और जहाँ पे प्राइस मेरे अच्छे खासे फेवर में आ गई, वहाँ पे मैं और भी प्रॉफिट्स बुक करके और बचा हुआ कुछ स्टॉक फ्री कर सकती हूँ। कई लोग फ्री में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो फ्री का मतलब मैं अपना पूरा कैपिटल निकाल लूँ और उसके बाद जो प्रॉफिट में से बचे हुए शेयर्स हैं तो उनकी कॉस्टिंग करीब करीब ज़ीरो हो जाएगी। ऐसे करके भी हम शेयर्स इकट्ठे कर सकते हैं। तो मेरे पास दूसरा क्वेश्चन आया कि भाई ऐसे तो मेरे पास तो बहुत सारी लंबी लिस्ट हो जाएगी। कोई बात नहीं, वैसे भी आपके तो सारे फ्री हैं, सब बेच दो और जो आपको पसंद हो, जो आपको कंटिन्यू उसमें से अच्छे डिविडेंड दिए हों, कंटिन्यू अच्छी ग्रोथ दी है, जिसमें सबसे ज़्यादा ग्रोथ आई है, उनमें कन्वर्ट कर दो। उसमें कौन सी बड़ी बात है। लिस्ट वापस कम हो जाएगी, लेकिन रहेंगे तो फ्री के free. They are like wealth creators.
अगर आप भी Intraday Trading सीखना चाहते हो तो हमने आपकी फेवरेट Jyoti Budhia Ma'am के साथ मिलकर एक कोर्स डेवलप किया है। इस कोर्स में मैम ने हमें सिखाया है कि हम इंट्राडे बेसिस पर ब्रेकआउट ट्रेड्स को कैसे आइडेंटिफाई करें using open high, open low, short buildup and long buildup. अगर आप ये मेथड्स को करेक्टली अप्लाई करते हो तो आपके लिए प्रॉफिटेबल ट्रेड्स को स्पॉट करना बहुत ईजी हो सकता है। ये कोर्स हमारे प्लेटफॉर्म में सिर्फ 399 रुपीस में अवेलेबल है और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर आप उसके लिए रजिस्टर कर सकते हो।
अब हम आते हैं इससे लोअर टाइम फ्रेम में। लोअर टाइम फ्रेम में जो कि weekly है, जो भी टाइम फ्रेम हम लेते हैं weekly, अभी weekly में यहाँ पर मुझे मिला है तो मैं इसके ओपन लो जैसा मिला, Stoploss मेरा यहाँ पे रहेगा और again same way continue, right. तो इस तरह से सबसे पहला ये डिसाइड कीजिए कि हम कौन से टाइम फ्रेम के trader हैं, होल्डिंग कैपेसिटी कितनी है। बहुत लोग मुझे ये कहते हैं कि भाई भाव जब चलने लगता है, भाग रहा है तो कंट्रोल नहीं होता, प्रॉफिट्स आ रही है तो कंट्रोल नहीं होता, लॉस आ रहा है तो कंट्रोल होता है।
तब ऐसा नहीं लगता कि इसको फटाफट बुक करें, तब हमको कोई प्रेशर नहीं है, सिर्फ देखते रहते हैं। और जब प्रॉफिट आता है तो हम परेशान हो जाते हैं, जल्दी बुक करो। भाई ये उल्टा बिहेवियर क्यों? जो आ रहा है उसे आने दो, बट जो जा रहा है हो सके तो उसे रोक लो, राइट। अब हम आते हैं और भी लोअर टाइम फ्रेम में, daily में जो भी है हम ब्रेकआउट ट्रेड कर रहे हैं, सपोर्ट ट्रेड, देखिए या तो हम ब्रेकआउट ट्रेड करेंगे या हम सपोर्ट ट्रेड करेंगे, बीच में तो हम ट्रेड नहीं करते ना। तो लेटर से हमने ये सपोर्ट ट्रेड किया, ठीक है। अब इस सपोर्ट पे यहाँ पर या यहाँ पर ब्रेकडाउन आया, हमने ट्रेड लिया, Stoploss लगाया इसके ऊपर और आ गए। टारगेट भी अचीव्ड। टारगेट कैसे अचीव करना है, आपने कितने का रिस्क लिया है, ये मैंने स्विंग में भी बताया था, फिर से आपको बता देती हूँ। अभी जैसे ये राउंडिंग टॉप है तो ये यहाँ का जितना डिस्टेंस है उतना डिस्टेंस मैं नीचे एक्सपेक्ट कर सकती हूँ। ओके, तो ये हो गया, ये सपोर्ट है। सपोर्ट के ऊपर मैंने वीडियोस और भी बनाए हैं, सपोर्ट जोन है, रेजिस्टेंस जोन है, ये सब बनाया हुआ है ना, ये देखिए कंटिन्यू। तो ये जो सपोर्ट जोन्स जो हैं, यहाँ पे मुझे यहाँ पर लेटर से बाय मिला तो ट्रेंड लाइन के नीचे Stoploss. Stoploss बिल्कुल डिफाइंड होना चाहिए। अभी मान लो मैं यहाँ पे बाय कर रही हूँ, थर्टी थ्री हंड्रेड है तो थ्री थ्री वन ज़ीरो आपका Stoploss अगर आप यहाँ ले रहे हो लेटर से थ्री टू टू फाइव, तो कितना आपने, या थ्री टू थ्री ज़ीरो, मतलब एटी का Stoploss है। अगर एटी का Stoploss है तो फर्स्ट एटी जैसे ही पहुंचा आप अपना फिफ्टी परसेंट बुक कर लीजिए, बाकी का वन सिक्सटी पहुंच जाए तो प्रॉफिट बुक कर लीजिए, और चाहे तो और कंटिन्यू कीजिए। इस तरह से जहाँ पर भी आप ट्रेड करते हैं तो ब्रेकआउट, ब्रेकडाउन या जिस जगह भी करते हैं उसके अकॉर्डिंग ही Stoploss लीजिए। ट्रेड आपने लिया है उसके पीछे कोई ना कोई बेस तो होगा उसका कि ऐसे ही ले लिया। अगर ऐसे ही ले लिया, चलो अब हम ये मानते हैं आपने ऐसे ही ले लिया, मन में आए ले लिया, तो ऐसी सिचुएशन में फिर आपका Stoploss उतना होगा जितना आपकी पॉकेट बर्दाश्त कर सके। मतलब आपने अगर लाख रुपए का ट्रेड उठाया है, लाख रुपए उसमें डाले हैं, तो लेटर से हज़ार रुपए का आप Stoploss डालेंगे, तो हज़ार रुपए अगर उसमें आपका निकल गया तो कोई बड़ी बात नहीं है।
लेकिन अगर आप हज़ार रुपये का रिस्क नहीं उठा सकते तो ट्रेड भी इस तरह से आंख बंद करके मत लीजिए। नॉलेज के साथ ट्रेड लेंगे तो आप भी काफ़ी हद तक सुखी रहेंगे। हंड्रेड परसेंट की तो गारंटी कोई नहीं ले सकता, मैं भी नहीं ले सकती। भाई हम हंड्रेड परसेंट अपनी खुद की गारंटी नहीं ले सकते तो मार्केट की गारंटी कहाँ से लूँ। अब आते हैं इससे भी लोअर टाइम फ्रेम में कि मान लो मैं पोजिशनल trader हूँ। अब पोजिशनल trader हैं तो उसके हिसाब से भी अगर आपको ब्रेकआउट ट्रेड करना है तो लेटेस्ट से आपने ये ब्रेकआउट ट्रेड किया, ये ब्रेकआउट ट्रेड किया, कुछ तो ब्रेकआउट ट्रेड किया होगा, कहीं ना कहीं से कुछ तो किया होगा, कोई ना कोई सपोर्ट तो ड्रॉ किया होगा, राइट। कहीं से भी आपने ड्रॉ किया तो अब ये आपके सामने ब्रेकआउट आ रहा है, आपने इसमें ट्रेड किया। अब ऐसी जब लाइन आती है तो समझो आपने यहाँ पर कहाँ बाय किया होगा। अच्छा, एक आदत हमेशा बनाइए कि जैसे अब मैंने कहा कि यहाँ पे हमने बाय किया है थ्री फोर सेवन ज़ीरो, तो stoploss क्या होगा, three four four zero. Three four seven zero buy price, three four four zero stop loss price. हम क्या क्या करते हैं, हाँ इसके नीचे मेरा stoploss, प्राइस लिखिए कि ये मेरा stoploss होगा। सिर्फ उसका वन परसेंट, हाफ परसेंट या ट्रेंड लाइन के नीचे बोलने से नहीं होता है, प्राइस को दिमाग में रजिस्टर करना जरूरी होता है। तो थर्टी रुपीज़ का stoploss मतलब जैसे ही थर्टी रुपीज़ ऊपर गया तो मुझे फिफ्टी परसेंट बुक करना है ना, और फिर उसका डबल जाने के बाद फिर कंटिन्यू करना और वो सब बात की बात है, but stop loss is most important. अब आते हैं इससे भी लोअर टाइम फ्रेम में, let us say half an hour. अब आते हैं थर्टी मिनट्स और ये हमने ट्रेड लिया, ये वाला ब्रेकआउट, ये वाला ब्रेकआउट पे ट्रेड लिया। अगर आप यहाँ पे बाय करेंगे तो stoploss तो भैया यहीं पे आने वाला है। तो मान लो आपने यहाँ पे बाय किया थर्टी फाइव हंड्रेड पे और stoploss है three four six zero, forty rupees का stoploss है। अगर आपको लगता है कि टारगेट इसके ऊपर जाएगा, मतलब एटी रुपीज़ ऊपर जाएगा, तो ये ट्रेड कीजिए। अकॉर्डिंग टू मी ये जो बड़ा कैंडल बन जाता है ना, तो ये रिस्की होता है। इतना बड़ा रिस्क रिवॉर्ड जो भी है लेना डिफ़िकल्ट है। तो प्रैक्टिकल ट्रेड्स लीजिए जहाँ पे आपका stoploss छोटा हो, टारगेट बड़ा हो। ब्रेकआउट कैंडल अगर अपने आप में बहुत बड़ी होगी ना तो आपका stoploss बड़ा हो जाएगा। वो चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आपका stoploss कम हो। छोटी कैंडल से ब्रेकआउट या नीचे से बढ़ के ऊपर जाके ब्रेकआउट ले, वो ज़्यादा अच्छा है। ब्रेकआउट कैंडल ही करीब करीब टारगेट कंप्लीट कर दे तो फिर मज़ा नहीं आएगा। ये तो क्या है, हमको राइट हैंड का दिखता है। लेट अस से मैं यहाँ पर ये हटा देती हूँ। अब मैंने यहाँ पर ले लिया, इसके बाद ये किया, मुझे पता है कि आगे क्या हो। अब ये देखिए जिस ढंग से वो ऊपर नीचे कर रहा है, हिम्मत होगी लेने की, कंटिन्यू करने की, वो तो आगे दिख रहा है ना अभी। अब बताइए रियल में, so it is not practical. Practical trades लेने की कोशिश कीजिए तो stoploss उसी हिसाब से सेट होगा। चलिए इससे भी लोअर टाइम फ्रेम में आते हैं, 15 मिनट्स में, ठीक है। 15 मिनट्स में लेट अस से हमने ये बनाया, नहीं बना, ठीक है, ये वाला ट्रेड हमारे लिए नहीं है। आपको कोई ट्रेड यहाँ पे कहीं मिल गया होगा तो ये जो मैं अभी कह रही थी कि ब्रेकआउट पे ये एक छोटा सा कैंडल बना है यहाँ पर। अब आपका stoploss कितना हो गया, 3620 के लगभग, और आपकी बाइंग होगी 3650, मतलब 30 रुपीज़ का stoploss है। आप बाय करेंगे और वो stoploss लगाएंगे और आराम से आपका टारगेट भी आ जाएगा। देखिए आप कोई भी टाइम फ्रेम के trader हो, एक चीज़ ध्यान रखिए, जितना हायर टाइम फ्रेम में जाएंगे आपका stoploss परसेंटेज वाइज भी ज़्यादा होगा और टारगेट भी बड़ा ही होगा परसेंटेज वाइज। मतलब हो सकता है 5-7% का stoploss हो, 10% का stoploss हो, तो टारगेट भी आपका 25-30% आएगा। जैसे जैसे आप छोटे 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 टाइम फ्रेम में जाएंगे, हो सकता है आपका stoploss 1% है तो टारगेट भी 2% ही होगा या 1% होगा। हो सकता है हाफ परसेंट का stoploss हो और 1% का टारगेट हो। तो ये जो भी चीज़ आप करें, सबसे पहले ये डिसाइड करें कि आप पैटर्न पे काम कर रहे हैं, आप किस टाइम फ्रेम के trader हैं, क्योंकि कई बार हमें ये पता ही नहीं होता है कि हम डिलीवरी के लिए कर रहे हैं कि इंट्राडे के लिए कर रहे हैं। लॉस हो रहा है तो डीमैट में डिलीवरी ले लेंगे, कल बेचेंगे, कल देखेंगे। नहीं, जो आपने डिसाइड किया है, जो आपका ट्रेडिंग टेम्परामेंट है, उससे मत हिलिए। और वो ट्रेड आपने जो भी सोच समझ के लिया है ना, उस पर स्ट्रिक्ट रहिए। ट्रेडिंग के बीच में अपना कॉन्सेप्ट मत चेंज कीजिए, ना Stoploss. एक बार टारगेट चेंज करके एक्सटेंड कर दो चलेगा, Stoploss चेंज मत करो। मतलब Stoploss ट्रेल कर लो, नीचे मत लेके आओ, बढ़ाओ मत Stoploss को। Stoploss हिट हो गया, हो जाने दो, अगला ट्रेड देखेंगे। ट्रेड के पीछे मत भागो, नॉलेज के पीछे चलो, नॉलेज के साथ चलो। कोई भी आपको कॉल देता है, आपको कॉल कहीं से भी मिलती है, तो एक बार अपनी स्टडी चार्ट से या स्क्रीन से या डेटा से जो आपको समझ में आता है उससे करिए। अगर आपको इन तीनों में से कुछ भी समझ में नहीं आता है और आप सिर्फ ब्लाइंडली कर रहे हैं तो आई विल सजेस्ट मत करिए। ट्रेडिंग करना ज़रूरी नहीं है, पैसा आपका है, इसे बचा के रखना ज़्यादा ज़रूरी है।
अगर आप भी Intraday Trading सीखना चाहते हो तो हमने आपकी फेवरेट Jyoti Budhia मैम के साथ मिलकर एक कोर्स डेवलप किया है। इस कोर्स में मैम ने हमें सिखाया है कि हम इंट्राडे बेसिस पर ब्रेकआउट ट्रेड्स को कैसे आइडेंटिफाई करें using open high, open low, short buildup and long buildup. अगर आप ये मेथड्स को करेक्टली अप्लाई करते हो तो आपके लिए प्रॉफिटेबल ट्रेड्स को स्पॉट करना बहुत ईजी हो सकता है। ये कोर्स हमारे प्लेटफॉर्म में सिर्फ 399 रुपीज़ में अवेलेबल है और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर आप उसके लिए रजिस्टर कर सकते हो।
तो Stoploss उसी तरह से बहुत इम्पॉर्टेंट है और Stoploss का प्लेसमेंट सबसे इम्पॉर्टेंट है। Stoploss स्विंग ट्रेडिंग में भी लग सकते हैं, ऑप्शंस में भी लग सकते हैं, सभी चीज़ों में Stoploss लग सकते हैं। बट उसके लिए आप मुझे बताइए और कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आपको किस चीज़ के ऊपर stop loss in depth in detail सीखना है, मैं आपको सिखाऊंगी। और आप लाइक करोगे, कमेंट करोगे तभी तो मुझे मज़ा भी आएगा और मैं और भी सिखाऊंगी। मुझे बताइए आपको किस चीज़ में Stoploss इन डेप्थ सीखना है, मैं हर चीज़ आपको डिटेल में सिखाने की पूरी कोशिश करूंगी। धन्यवाद।